एखन तक हमरे मन देखत रही कि मौत माछी कर पालन कर के कैसे रोरे मौत कर उद्योग करब, कैसे उकर से कचिया कमाब और कैसे ओके घरों में खाब और बाहरों हो सबके खियाब। वह लखे औरो उद्योग मन है जेके कर सकिल और बढ़िया बढ़िया कचिया कमा सकिल बगरा। ओहे नियर है मछली पालन। मछली पालन करके मछली कर उत्पादन करके रोरे बढ़िया कचिया कमा सकिल। तो इकर उत्पादन कैसे बढ़िया हो सके उकर ध्यान रखे है, काले ओकर तैयारी करे होल उके ध्यान रखे है। मछली पालन कैसे करे चाहिए से कर ले। ध्यान से सुना। पहला है पोखरा कर तैयारी। भाई मछली तो पोखरा में रहेल तो पोखरा कर तैयारी करे बहुत जरूरी है। पोखरा के सफा रखे है, उकर में मछली कखन डाले है, उकर बिहीन कखन डाले है, से सब जानकारी है। मछली कर बिहीन जेके जीरा कहन डाले कर पहले पोखरा के बेस से सफा करे जरूरी है। पोखरा में जितना जलीय पौधा मन है चाहे कि छोटका छोटका मछली मन है सेहो मन के निकलाए देख चाहिए। जलीय पौधा मन के मजदूर लगाए के निकला ले बेस रही, उकर से रोर पोखरा जे है अच्छा से बेस से सफा हो जाए। यहो ध्यान रखे है कि इफिन ना उगे। खाएक वाला और बेकरिया मछली मन के सिरायक लगिन पोखरा के पूरा पूरी सुखाए देख बेस रहेल और इसन करे के लिए इकर में जहर कर प्रयोग करल जाए। और जहर हमरे मन के का देख है, इकर लगिन 1 एकड़ पोखरा में 1000 किलोग्राम महुआ कर खरी के डाल देले 2-4 घंटा में सब मछली मन बेहोश होए के ऊपरे बटे आए जाए। पानी में 200 किलोग्राम प्रति हेक्टर ब्लीचिंग पाउडर का प्रयोग से खाओ मछली मन कर मारल जा सके। पानी में ई जहर कर असर 10 से 15 दिन तक रहेल। दोसर है जीरा संरक्षण। पोखरा में चुनल मछली मनक संचयन से उत्पादन अधिका होल। ई मछली मन कर अमूलिकाएं 4000 प्रति एकड़ संख्या में हेठे देल अनुपात में डाले चाहिए। देसी मछली मन संख्या कितना होए चाहिए और विदेशी मछली मन उकर संख्या कितना होए चाहिए। देसी मछली मन में कतला 800 प्रति एकड़, दोसर रोहू 1200 प्रति एकड़, मगरी 800 प्रति एकड़। विदेशी मछली मन में सिल्वर क्रॉप 400 प्रति एकड़, ग्रास क्रॉप 300 प्रति एकड़ और कॉमन क्रॉप 500 प्रति एकड़। अब माइंद कर भी प्रयोग होल मछली कर उत्पादन में। गहन मछली उत्पादन ले जैविक या कि रासायनिक माइंद कर बेरा रहते उचित मात्रा में दे देले बढ़िया रही। माइंद के डाले कर तालिका में सूची देल जाए है, से के ध्यान से सुनो। माइंद डाले कर बेरा गोबर या कि डीएपी या कि चूना। जीरा संचय कर 20 दिन कर पहले 800 से 200 मात्रा किलोग्राम एकड़ में गोबर, डीएपी या कि चूना के डाले चाहिए। हेनियर प्रति महीना हर एक महीना जीरा देख बेरा और उकर बादे 400 से 50 किलोग्राम प्रति एकड़ में गोबर, डीएपी या कि चूना।
कर मात्रा देख चाहिए। इकर से पानी उपरे हरियर काई कर परत यदि जम जाए तो माइंद के डाल देवे। अगला है कृत्रिम खाए। मछली कर ऐदका उत्पादन ले प्राकृतिक खाए कर अलावे कृत्रिम खाए जरूरी है। इकर ले सरसों कर खरी और चाउर कर कूड़ा बराबर मात्रा में प्रयोग करल जा सकेल। मिश्रण डाले विधि ई नियर होए चाहिए। खाना देख बेरा पहिल है जीरा संचय से तीन महीना तक दो से तीन किलोग्राम प्रति एकड़ में देख चाहिए। दूसर है चौथा से छठा महीना तक तीन से पाँच किलोग्राम प्रति एकड़ में देख चाहिए। सातवां से नौवां महीना तक पाँच से आठ किलोग्राम प्रति एकड़ में, दसवां से बारहवां महीना तक आठ से दस किलोग्राम प्रति एकड़ में। इनियर मछली पालन कर के गवैया मन बगैर ऐदका मेहनत कर ले औरो काम कर रहते प्रति बरिस पंद्रह सौ किलोग्राम मछली कर उत्पादन से पच्चीस हजार रुपया कमाए सकें। मिश्रित मछली पालन में आमदनी और खर्चा कर ब्यौरा माने कि मिश्रित मछली पालन यदि रोरे करत ही तो उकर में रोरे के खर्चा कितना होई और उकर से आमदनी कितना भेटाई इके एक ठो सूची में देखे के। यदि रोरे मछली पालन शुरू करत ही तो पोखरा कर किराया लागी तीन हजार रुपया प्रति हेक्टर और उकर से अनुमानित खर्चा हो जाए रोरे के एक हजार दो सौ। यदि उकर मरम्मत मन करत ही तो उकर में लागी तीन हजार रुपया प्रति हेक्टर में खर्चा हो जाए रोरे के एक हजार दो सौ रुपया। और ब्लीचिंग कर यदि प्रयोग करत ही तो अस्सी किलोग्राम ब्लीचिंग कर रोरे के खर्चा भेटाई एक हजार दो सौ रुपया। ओहे लखे यदि डीएपी कर प्रयोग करत ही छियानबे किलोग्राम तो उकर में खर्चा भेटाई नौ सौ साठ रुपया। चूना कर प्रयोग में सात सौ पचास किलोग्राम कर प्रयोग करत ही तो उकर में खर्चा है एक हजार पाँच सौ। चाउर भूसी में दो हजार पैंतीस किलोग्राम कर प्रयोग करत ही तो उकर में खर्चा भेटाई दो हजार पैंतीस। सरसों खरी में ओहे लखे दो हजार पैंतीस किलोग्राम कर यदि प्रयोग करत ही तो उकर में खर्चा भेटाई सोलह हजार दो सौ अस्सी रुपया। मछली चूरा में तीन सौ पैंसठ किलोग्राम कर प्रयोग करके रोरे के खर्चा भेटाई तीन हजार छः सौ पचास रुपया। और तनी मनी छोट मोट जे खर्चा है उकर मिलाए जुलाए के रोरे के भेटाई पाँच सौ रुपया कर खर्चा। कुल मिलाए के रोरे के खर्चा भेटाथे बत्तीस हजार दो सौ पैंतालीस रुपया। इनियर मिश्रित मछली पालन से एक एकड़ पोखरा से हर एक बरिस रोरे के तेईस हजार कचिया कर फायदा हो सकेल। इनियर मिश्रित मछली पालन से एक एकड़ पोखरा से हर एक बछर रोरे के कचिया कर फायदा भेटाई उहे तेईस हजार रुपया कर फायदा हो सकेल। अब समन्वित मछली समन्वित मछली पालन मछली पालन से अधिका उत्पादन, आय और रोजगार ले इकर पशुपालन से जोड़ल जा सकेल। यदि मछली पालन से सुअर, मुर्गी या कि गेड़े पालन के जोड़ल जाए तो इकर पैखाना मन से मछली मन ले समुचित प्राकृतिक भोजन उत्पन्न होयल। ई व्यवस्था से मछली पालन में अलगे से 200 मुर्गी या कि 120 गेड़े कर माइंद बगरा होयल। मछली बिहीन कर उत्पादन उसन पोखरा से जे बहुत छोटका है, माने कि 10 से 25 डिसमिल और जेकर में पानी अधिका दिन तक नी रहल उकर में मछली कर उत्पादन संभव नखे। सेले इसन पोखरा मन में उत्पादन करे कर ना सोचू। मुदा मछली बिहीन जीरा कर उत्पादन कर काम इकर में करल जा सके। किसान 25 डिसमिल कर पोखरा से एक धाव में माने कि 15 से 20 दिन में 5000 रुपया और एक बरिस में 3 से 4 फसल कर 15,000 से 20,000 रुपया तक कमाल जा सके। साधारणतः इस सब क्षेत्र मन में मछली बिहीन कर बहुते कमी होयल और बहुत सन पोखरा बिहीन कर कमी कर चलते मछली पालन कर उपयोग में नी आवे पारेल। जीरा उत्पादन कर विस्तृत वैज्ञानिक विधि और आमदनी और खर्चा कर ब्यौरा ई नियर है। मछली उत्पादन कर वैज्ञानिक विधि एक एकड़ ले कैसन करे है, कैसन बेरा रहे चाहिए, कौन कौन सामान चाहिए और प्रति एकड़ में कितना है। स्पॉन छोड़े कर सात दिन कर पहले और सामान है गोबर, कच्चा या कि सड़ल और चूना। प्रति एकड़ में दो किलोग्राम प्रति एकड़। स्पॉन छोड़े कर एक दिन कर आगे है। सामान है डीजल और साबुन कर घोल और दर है 20 लीटर प्रति एकड़। तीसर है स्पॉन छोड़े कर बेरा भिनसारे या कि सांझ। स्पॉन कोई एक जाति कर मछली या कि मिश्रितो लेल जा सकेल। इकर दर है 10 लाख प्रति एकड़ में। और अगला है स्पॉन छोड़े कर एक दिन पाछे से पूरक आहार। सामान में है सरसों खरी और चाउर कर भूसी पिसेक बराबर अनुपात में। दर है 6 किलोग्राम प्रति एकड़, आधा भिनसारे या कि आधा सांझ के। अब है स्पॉन छोड़े कर छह दिन कर पाछे से ओहे नियर है और 12 किलोग्राम प्रति एकड़ में आधा भिनसारे और आधा सांझ के। किसान भाई स्पॉन छोड़े कर 16 दिन से जीरा निस्काय के उके बेचे शुरू कर देवे। ई काम के बिहान या कि सांझ कर ले बेस रही।